Welcome to our channel K V three sixty. ये है kendriya_vidyalaya_sangathan का sample paper, अर्धवार्षिक परीक्षा या half yearly exams का। कक्षा है तीसरी, थर्ड, और क्लास सब्जेक्ट है hindi. तो चलिए इसको देखते हैं, पेपर के पैटर्न को समझते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको भी सॉल्व करते हैं। तो चलिए सबसे पहले देख लेते हैं, ये जो पेपर होने वाला है फोर्टी मार्क्स का होगा और टाइम मिलेगा नाइन्टी मिनट्स। इसमें पठन है फाइव मार्क्स का, लेखन है फाइव मार्क्स का, व्याकरण टेन मार्क्स की, सृजनात्मक अभिव्यक्ति या लेखन है फाइव मार्क्स का, वर्तनी पाँच नंबर की, शब्दावली पाँच नंबर की और सुलेख है पाँच नंबर की। टोटल फोर्टी मार्क्स हो गए। तो चलिए सबसे पहले है पठन। पठन में एक आपको अनुच्छेद दिया गया है, पैराग्राफ दिया गया है, उसको पढ़ना है। उसके बेसिस पर जो भी प्रश्न पूछे गए हैं उनके आंसर हमें यहाँ से खोज कर लिखना है। तो चलिए सबसे पहले पढ़ते हैं। ये पाठ है अकबर बीरबल की खिचड़ी। अकबर के दरबार में अनेक विद्वान थे, बीरबल उन्हीं में से एक था। वे अपनी चतुराई के लिए बड़े प्रसिद्ध थे। सर्दियों के दिन थे। अकबर गांव से होकर जा रहे थे। गांव के लोग आग जलाकर हाथ ताप रहे थे। एक व्यक्ति बोला, मैं यमुना के पानी में रात भर खड़ा रह सकता हूँ। अकबर को इस बात का विश्वास नहीं हुआ। उन्होंने उस व्यक्ति से कहा कि यदि तुम सारी रात पानी में खड़े रहे रहो तो मैं तुम्हें थैली भर मोहरें इनाम में दूंगा। वह मान गया। तो ये पैराग्राफ हमने पढ़ लिया है। अब देखते हैं जो प्रश्न पूछे गए हैं, किसके दरबार में अनेक विद्वान थे? तो यहाँ पर पहला उत्तर हमारा हो जाएगा ये, अकबर के दरबार में अनेक विद्वान थे। दूसरा है बीरबल कौन थे? बीरबल, ध्यान से पढ़ेंगे, ये पहला क्वेश्चन हमने गलत कर दिया। किसके दरबार में अनेक विद्वान थे? तो अकबर के। यहाँ पर लिखेंगे अकबर के दरबार में अनेक विद्वान थे, विद्वान थे। अगला है बीरबल कौन थे? बीरबल बीरबल अकबर के दरबार विद्वानों में एक थे। अगला है बीरबल किस के लिए प्रसिद्ध थे? बीरबल अपनी चतुराई के लिए प्रसिद्ध थे। बीरबल अपनी चतुराई के लिए प्रसिद्ध थे। ठीक है, ये आंसर आपको यहाँ मिल जाएगा। नेक्स्ट है गांव के एक व्यक्ति ने क्या कहा? गांव के एक व्यक्ति ने कहा, मैं यमुना के पानी में रात भर खड़ा रह सकता हूँ। मैं यमुना के पानी में रात भर खड़ा रह सकता हूँ, खड़ा रह सकता हूँ। अकबर ने उसे इनाम में देने के लिए क्या कहा? मैं तुम्हें थैली भर मोहरें इनाम में दूंगा। तो अकबर ने अकबर ने उसे थैली भर मोहरें देने को कहा। ये हो गया। फिर आगे देखते हैं लेखन। लेखन पार्ट में जो भी प्रश्न हम पढ़ते हैं उनके उत्तर आपको बताना है। गुवाहाटी किस नदी पर स्थित है? तो गुहा गुवाहाटी गुवाहाटी ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र नदी पर स्थित है। नेक्स्ट है, चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए तिनके कहाँ से लाती होगी? ये पार्ट है भैया हमारी चिड़िया रानी, वहाँ से प्रश्न लिया गया है। तो इसका प्रश्न का उत्तर हो जाएगा, चिड़िया अपना घोंसला बनाने के लिए तिनके खेत, बगीचे या हमारे हमारे घर के आसपास से लाती होगी, क्योंकि खेत से उसे तिनके मिल जाएंगे, बगीचे से तिनके मिल जाएंगे, लेकिन जो धागे वगैरह होते हैं वो हमारे घर के आसपास कहीं ना कहीं पड़े होते हैं, तो वहाँ से उठा लेती है। ठीक है। नेक्स्ट है, बादशाह ने यमुना के ठंडे पानी में पूरी रात खड़े रहने वाले व्यक्ति को इनाम क्यों नहीं दिया? बादशाह ने व्यक्ति को इनाम इसलिए नहीं दिया क्योंकि उन्हें लगा कि उस व्यक्ति को महल के दीपक से गर्मी मिलती रही है। आगे है व्याकरण पार्ट। विलोम शब्द लिखें तो उपस्थित का हो जाएगा अनुपस्थित, अनुपस्थित। सख्त का हो जाएगा मुलायम, मुलायम। वचन बदलें, चींटियां चींटी, चींटी। तिनका तिनके। संयुक्ताक्षरों से बनने वाले शब्द लिखिए। इससे क्या हो जाएगा? इससे हो जाएगा अच्छा। ये प्याज हो सकता है, प्यार हो सकता है। नेक्स्ट, विशेष की विशेषता बताने वाले शब्द लिखें। कोपलें, कोपलें कैसी होती हैं? लाल। आम का पेड़ पड़ा, कोपलें कैसी थी? लाल। पौधा, पौधा कैसा था? नन्हा, या बड़ा हो सकता है, छोटा हो सकता है। ठीक है, ये विशेषता बताने वाले कोई भी शब्द आप लिख सकते हैं। पर्यायवाची शब्द तरु का मतलब क्या होता है? पेड़ होता है। नेत्र का मतलब होता है आंख। संज्ञा शब्द को रेखांकित करें। खेतों से बचा दाना ला, लाती है। तो संज्ञा क्या होता है? संज्ञा मतलब नाम वाले शब्द। तो खेत क्या है? संज्ञा है, क्योंकि खेत क्या है? एक जगह होती है, उसका नाम है खेत, तो ये क्या होगी? एक संज्ञा हो गई। दाना, दाना भी क्या है? जो अनाज होता है उसको जो जो कण होते हैं या जो दाने होते हैं उनका नाम है ये किसी अनाज का, तो ये भी क्या होगा? ये दो संज्ञा वाले शब्द हो गए।
फिर आगे है बिंदु या चंद्र बिंदु का प्रयोग करें। पसंद में पसंद, इस तरह पर यहाँ पर हो जाएगी अंकी बिंदी, और अंधेरा इसमें चंद्र बिंदी आएगी तो ये हो जाएगा अंधेरा, ठीक है। तो यहाँ पर चंद्र बिंदु लग जाएगी और यहाँ पर अंकी बिंदी। तुकबंदी वाले शब्द लिखें, आकर, जाकर, इसके अलावा पाकर, ठीक है, चाकर, कोई भी आप लिख सकते हैं। डाली, पाली, खाली, नाली, कोई भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है निम्न शब्द के दो अर्थ लिखें। भेंट, भेंट का मतलब होता है उपहार या मिलना किसी से, ठीक है, किसी को उपहार देना या किसी से मिलना, दो अर्थ होते हैं भेंट के। वाक्य बनाओ किसान, किसान से आपको वाक्य बनाना है। किसान, किसान मेहनत करके, मेहनत करके अनाज उगाता है, ठीक है। तो इस वाक्य में किसान शब्द आ गया। आगे है सृजनात्मक अभिव्यक्ति या सृजनात्मक लेखन। दिए गए चित्र को ध्यान से देखकर चित्र के बारे में पांच वाक्य लिखिए। तो ये चित्र आपको दिया गया, इसमें आपको जो भी दिख रहा है वो आप लिख सकते हैं। तो आपको जो भी दिख रहा है आप लिख सकते हैं। जो मैंने लिख देखा है वो मैं लिख रहा हूँ। यह एक पार्क है, पार्क में बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, पार्क में बहुत सारे लोग हैं। एक बच्चा फूलों को देख रहा है, ये फूलों को देख रहा है। एक बच्ची अपनी माँ को फूल दे रही है, ये बच्ची अपनी माँ को फूल दे रही है। इसके अलावा आप क्या लिख सकते हैं, जो भी आपको दिख रहा है वो आप लिख सकते हैं। नेक्स्ट, इसके बाद आते हैं शब्दावली। वाक्यांशों के लिए एक शब्द लिखें, यहाँ पर आ जाएगा शब्द। चार पैरों वाला, चार पैरों वालों के क्या बोलेंगे, चतुष्पाद, चतुष्पाद। जहाँ पुस्तकें पढ़ी और रखी जाती हैं उसको क्या बोलते हैं, पुस्तकालय, पुस्तकालय। त्र शब्द वाले दो शब्द लिखो। तो एक हो जाएगा पत्र, आपने मित्र को पत्र पाठ पढ़ा होगा। दूसरा हो जाएगा सत्रिया। सत्रिया क्या है, एक डांस है जो उसी मित्र को पत्र में आया है, नृत्य, सत्रिया नृत्य आपने पढ़ा होगा। दो बीज बिना बीज वाले फलों के नाम बताओ। केला, यहाँ पर गुठली होना चाहिए, गुठली मतलब एक वाला छोड़, ठीक है, तो केला है हो जाएगा। इसके बाद सेब हो जाएगा। नेक्स्ट है निर्देशानुसार वाक्य परिवर्तित करके लिखिए। वह मान गया, वह की जगह उसने का प्रयोग करना है, यानी कि यहाँ पर क्या करना है, वह की जगह पे हमें लिखना है उसने, उसने उसे मना लिया, उसको लिखेंगे सही से, उसने उसे मना लिया। निगरानी शब्द का अर्थ क्या होगा? देखभाल, दुलार, बुरा, अच्छा। तो निगरानी मतलब देखभाल होता है। आश्चर्य शब्द का अर्थ क्या होगा? परेशान, हैरान, खुशी, दुखी। तो आश्चर्य का मतलब हैरान। फिर वर्तनी है, सही शब्द वर्तनी वाले शब्द पर गोला लगाएं। बादशाह, ये वाला सही है। घोंसला, घोंसला, घोंसला नहीं होता है, घोंसला होता है। फिर है शब्द बनाओ, हा गु वा टी, तो गुवाहाटी हमने पढ़ा था, गुवाहाटी, ये हो गया। फिर प क दी, ये हो जाएगा दीपक। फिर ये शब्द पूरा करें, गुथली, गुमली, गुनली, गुठली, तो यहाँ आ जाएगा ठ। मकड़ी, मकड़ी, मटडी, मक डी, मचड़ी, तो यहाँ मक हो जाएगा, मकड़ी, यहाँ पर ही होना चाहिए मकड़ी, ठीक है, तो ये हो जाएगा मकड़ी। नेक्स्ट है शब्द अंताक्षरी, सूरज, यानी जा से कोई आगे जो आने वाला शब्द बताइए आप, ज़मीन। फिर ना से बताना है नमक, का से बताना है कमल, ला से बताना है लिखना। तो इस तरह से आप जो भी शब्द लिखना चाहें लिख सकते हैं। आगे है सुलेख। सुलेख में आपको क्या करना है, कुछ पंक्तियां दी गई हैं, इनको अच्छे से राइटिंग में आपको लिखना है। इसमें आपको लिखने के कोई गलती नहीं होनी चाहिए और आपकी राइटिंग अच्छी होनी चाहिए, उसके मार्क्स आपको यहाँ मिलेंगे। तो ये था आपका sample paper hindi का। I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। पढ़ते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए पेपर के साथ। Thank you.